लोग आए थे उनका आखरी यहाँ पर विजित होगा इसके बाद कोई विजित होगा और दूसरी बात यह है अपने पहले ही कापाइट इस देमोक्रेटिक प्रोसेस है जिसको अपनी बात रखनी है आप यहाँ पर आईए और आप आप डिरेक्ली भी आ सकते हैं अपना नाम लिखवा दीजिए और डिरेक्ली आईए चुके आधियाबादी का पूरा अधिकार अलिगर्ने मिलता है मैंनी चांसलर जब जहाँ पर चांसलर बसती है आज जो फॉंडम किया जाता है हम लोगों को दूसी बात आप पर दो थीम याद रखना है एक थीम जो के न्यू मीडिया यानि सोचल मीडिया पर चलेगा हिंदू मुस्लिम वर्सेस भागवा टेररिस्ट एंड हिंदी में जो लोग लिखना चाहते है तो वो जिन्ना के बारे में से एक लाइन लिखें के जिन्ना भारत का इतियाज है भारत के मुसल्मानों की आस्था नहीं है कि जिन्ना का जिन्न जो है वो हजार उन्नीज का जो है वो ही जाते हैं और इसको इसका हिंदू से प्रेम है ना मुसल्मानों से मौबबत है मैं आपको बताना चाहता हूँ दंगों का इत्याद पलटके देख लीजिए, मारे जाने वाले का भी कोई रिष्टा नहीं होता, ट्रेली वाले, रिक्षे वाले, दुकान वाले, किसी का कोई सियासत से नाता नहीं होता, पकर वो लोग गरीद लोग मारे जाते हैं। कि अपनी बात रखने का हग है, आप पीस पुली आईए, पाथ नेक के अंदर अपनी बात रखें, कोई मस्वरा है वो दीजिए।